हाई गाईज वेलकम बेक टो नथर एपिसोड एंड गाईज यार यह अटेक्स टाउन होल 10 पर भीया लाइटिंग इस्पेल कितने खतरनाक है अगर गाईज आप वीडियो पूरी देखते हो ता आप बोलोगे भाई यह स्टेटीजी से कोई साभी बिस डिस्ट्रय क्या जा सकते हैं गाईज यहां पर देख सकते हो बंदे ने एलेवन की लेवन ओल स्पेल्स लाइटिंग लेके गया एंड बाई दो एर डिफेंस टेक ड सब्सक्राइब बस्ते ही रोज बस्ते गाईज आप लोग हीरो यूज करके किसी भी एक कॉर्णर पर फरनल क्रेट करके देन अपना ड्राइगन अटेक एक्जिक्यूट कर सकते हो एंड अभी यह मतलब जस्ट प्रेक्टिस अल्रेटिक अभी लड़के इतने परफेक्ट तो देख सकते हो ड्राइगन सीधा सीधा डिप्ला गेते कुछ राइट गे कुछ लेफ्ट गे बट कोई दिक्कत ने आरे इसकी किंग कुईन से पहले फुनल कर लेना चाहिए था ताकि भी यह ड्राइगन सीधा सीधा पर जाए बट नहीं आप ठोड़ा मलब पहले सीधा स स्टाट कर दो एंड गाइस देख सकते हैं ही रोज एक ओनर पर अच्छा का सिस्टल डे ड्राइगन सको भार्णी आने देरें पर सीधी से लावा जो रूप आउट वा ड्यू टूब या किंग कुईन उसकी रेंज में आ गये थे बट इसकी कोई दिक्कत ने आरे कर लेते हो तो इससे आपको काफी अड्वांटेज मिलेगा तो आई नो मैक्सिमुम पिलस भी या लाइटिंग यूज करेंगे बट गाइस जो बंदा यूज नहीं कर रहा तो देख लो भाई कितनी तगड़ी स्टेटिस ही है ठीक है सबसे बड़ी बात देखो यह अभी त पेस कम हो गया तो बंदे लाइटिंग यूज कर रहे तो ऐसा सीन कम है तो आप लोग इजी बेस्किल कर सकते हैं यहां पर देखो बंदे ने कुछ नहीं करा सीसी एंड एर सीपर भी टेक डाउन करा बगल में एक बिल्डिंग और ती वह भी टेक डाउन करती देखो कितना स जल्द जल्द बिल्डिंग को टेक डाउन करने के लिए तो याद देखो बेस में बोलूंगे कुछ बचा निकुकि दो एर डिफेंस आप टेक डाउन कर चुकि सीसी तक भी या उड़ा दिया लाइटिंग से देखो कितना मतलब ऑबर पावर चलने चीज है ठीक है त्या ट प्रैक्टिस करने का जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना इजी निकलेगा ठीक है यहाँ पर वाइफ फरनल के नाम पर देखो किंग क्विन से यहाँ पर सीदी सीद बात है एर डिफेंस टेक डाउन किया गया ठीक है स्टोंस लेमर ड्राइगन से लून्स वगरह भी आएंगे जिंती के तीन-चार लून रखके जाते लटके अब इस देख सीदा सीदा पर डिप्लाइ कर दिये मैक्सिमम एर डिफेंस टा उससाइड से टेक इक इसीपूट किया गया है एंड थेंस टॉंस लेमर बैया सीदा सीदा मल्टिन फिरनों के तरफ बट नहीं अभी म दूब नहीं करेगा पहला से टावर की तरफ गया थेंवा पर आके गया एंड दो हैस्टेक इसलाफ हम काफी सोकिंगे काफी यूनिक जगह पर निकला काफी लोग काफी जाद दूरी पर निकला बट कोई दिक्कत निए इस टॉंस लेमर इतना इतना ओपी है एक तो उसके सब्सक्राइब या एच्पी बहुत ज़्याद है ठीक है बहुत ज़्यादा है एर डिफेंस बेस पर कोई बस्ता नहीं है तो इतनी जल्दी ओपन नहीं होता देखो मैक्सिमम डिपैंस उस पर लोग रहता है पीछे से ट्राइगन हो गया एक लून हो गया वह काफी परनार इसके लावा कुछ हीने स्टेटेजी में है सीधा सा जहां पर एर डिफेंस के साथ बिल्दिंग एकदम चिप की विया आप उसको टेकड़ाउन कर सकते हो कई बार ऐसा ही हो तो ग्राउंड अटेक में बंदे सिसी टेकड़ाउन करने के लिए भीया थी लाइटिंग पर एंड यह काफी अच्छी तरीक से डिपलाई की गए थी एक ड्रैगन पांचे लून अभी भी है एंड यह बचा के स्टोरेज के लाव कुछ बचा नहीं था फैनली भीया डार्क के माइन बच वह यह यह बी गई तो गैज ऐसे करके आप लोगी सिंपल्सा निकाल सकते ह है एंड जिस किसी ब्रोको गाइस यह स्टेटिस यह थी लगी तो मेक सुर यार निक्षे भीया लाइक हो सब्सक्राइब वाला बटन उसको दबा दिया करो भाई छोड़ो या ड्राइगन छोड़ो चा लून छोड़ो को कोई फ़रागा नहीं पड़ता बट वह दब जाने क्वीन एंड सीची ओफी भाई क्या ही जबर्दस दिमाग लगा यहां पर सीची पूरा का पूरा टेक डाउन क्वीन टेक डाउन एक सब्सक्राइब गोलम के साथ किंग देन लून देन बेबी ड्रेगन क्या बात है एक वाल ब्रेकर युश करया टेस्टिंग के लिए ताक कंफर्म करना चाहते है पहले अच्छा क्रेट हो देन ताकि यहां पर एक डिप्रेंस एंड मल्टिन फिर्नो टेक डाउन कर पाए नाइस यार बट भी अभी तक डिप्लैंग करें ओके पहले किंग सी चाहते है कि पूरा पूरा किंग थोड़ा आगे तक बूव कर देता कि यह कुन हंडेड परसेंट कंफर्म इंसाइड बेस ही जाए नाइस यार इतना विया वेट करना काफी अच्छा है एंड गाइस तीन लावा एक स्पॉंसर यामर ओनली सिक्स्टीन लून्स सिक्स मिनियन थ्री हैस्ट एक प्रिजिन हैंड टीग है फैनली क्विन की प्लेसमे लून्स काफी इंगेज रहेंगे फिलाल यहां पर मल्टीन फिर्न वगरा जरूर बट देखते हैं यहां पर किस आप से एक्जिक्यूट किया गाता थे क्वीन की अबिलिक्टी वगरा सा पॉप आउट हो चुकी ऑटोमेटिक विया हैस्ट किया अरली अरली तो नहीं दिया काफी काफी ज़्यादा जुरूरत यहां पर लिए तो मल्टीन फिर्नों मैक्सिमाम को टेक्डाउन कर देता है स्टॉंस देख सकते हैं यहां पर बहुत ज्यादा ओप एर डिफेंस पूरा का पूरा लोग को उसको पर बट उसको कोई फराग नहीं पड़ता है पर लूंस के ज़रूर है इंड़ सीपर की तरफ जारे बट वहां पर एडवांस में हैस्ट दी गई है ताकि वहां से लूंस गाई सीधा सीधा आगे जो एर डिफेंस सीधा वहीं जा रहे एंड नाइस है काफी अच्छी है लिए निकाल ली गई गई गाई स्लैमर लास्ट में उपन फूटान है यतने सारी चीज़े बच्ची है तो आप लोग भी ऐसे कर सकते हो लाइटिंग स्पेल से चाओ सीची वगरे टेक डाउन कर सकते हो अगर आपको लगता सीची प्रोब्लम करेगा अगर आपको लगते एर डिफेंस निकालना ज्यादा इज़ी है ज्यादा मला व पहली बारी में नहीं दभाया था अब देवाद है ना ठीक है अब के लिए आगे ऐसी ऐसे स्टेटेजिस बिलकुल लेकर आते रहेंगे ठीक है अगर वीडियो अच्छे लगे तो बिया देको लाइक जरूर मारा करो यार ठीक है थोड़ा शेयर वगरा करते आकर उपने द